इस्राइल हमास युद के बीच उत्री इस्राइल पर हिजबुला के हमले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। इस्राइल के बीच उत्री इस्राइल पर हिजबुला ने दक्षनी लेबनान के अल-ाइशिया में इस्राइल के एक ड्रोन को मार गिराने का दावा किया है। नियूस्पेपर का कहना है कि हिजबुला ने जिस ड्रोन को गिराया है वो युद्ध की शुरुआत से इस्राइल का अब तक का पाँचवा ड्रोन है जिसे हिजबुला ने निशाना बनाया है। इस्राइल के ड्रोन पर हमले के अलावा हिजबुला का ये भी कहना है कि उसने मेतुला में इस्राइली सेनी को द्वारा इस्तिमाल की जा रही दो बिल्डिंग्स को भी उड़ा दिया है। वहीं लेबनानी मीडिया हाउस अलमयादीन ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया है कि हिजबुला ने जिस ड्रोन को मार गिराया है वो इस्राइली सेना का हरमीज 450 ड्रोन था। लेकिन हरमीज 450 एक लौता ऐसा ड्रोन है जो लगातार दक्षनी लेबनान के आस्मान में उड़ान भरता रहता है। इलेक्ट्रोनिक वारफेर लगाया जा सकता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत है कि ये उड़ान भरने और जमीन पर उतरने के लिए आटो पाइलिट से लेस है। और साथ ही इस ड्रोन का इस्तेमाल हवा में टारगेट्स को इंटरसेप्ट करने के लिए भी किया जाता है। इसराइल के इस ड्रोन की कीमत करीब दो मिलियन डॉलर है। वहीं अगर हरमीस 900 की बात की जाए तो ये भी एक मीडियम साइज का ड्रोन है जो मध्यम उचाई पर कई तरह के पेलोड्स को ले जाने में सक्षम है। ये हरमीस 450 का अपग्रेड़ वर्जन है। ये हवा में लगातार 30 घंटों तक उड़ान भर सकता है और ये 30,000 फीट की उचाई तक जा सकता है। इसका इस्तेमाल भी टोही, सर्विलांस और संचार में किया जाता है। ये ड्रोन 300 किलो तक का पेलोड ले जा सकता है और इसके पंखो की चोड़ाई 15 मीटर है। लेकिन इसराइल के इन तकतवर ड्रोन्स के हमलों का जवाब हिजबुला भी दे रहा है। हाल ही में हिजबुला ने शुमेरा सेटिलमेंट्स में एक बिल्डिंग पर हमला किया है। इसके अलावा हिजबुला ने दोवेव बैरिक्स के आसपास IDF द्वारा हाल ही में लगा गए सर्विलांस उपकर्णों को भी एक हमले में उड़ा दिया है। हिजबुला का कहना है कि सुभा करीब 10 बच कर 20 मिनट पर जल अलम साइट पर उसने हैवी बुरकन रॉकेट्स दागे थे जो इसराइली सैनिकों के जमावले पर जाकर लगे थे। कर दो एक एक हम पर जाइब।